हेलो गाइस, अभिषेक here और आज के जो मैं Node.js का tutorial है उसमें मैं आपको बताऊंगा कि Node.js से आप अपने यूज़र्स को या अपने क्लाइंट्स को Email किस तरीके से भेज सकते हो। सो बेसिकली मार्केट में ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा सर्विस अवेलेबल है जिनको हम अपने Node.js के साथ लगा के Email भेज सकते हैं अपने क्लाइंट से अपने यूज़र को। बट आज की इस वीडियो में मैं आपको एक टेस्टिंग Email सर्विस बताऊंगा जिससे हम टेस्ट कर सकते हैं कि Email किस तरीके से भेजा जा सकता है हमारे क्लाइंट को या हमारे यूज़र को। और आफ्टर that अगर आपको ये चीज़ अच्छी लगती है तो आप कोई Email sending सर्विस भी बाय कर सकते हो, जैसे सेंडग्रिड, उसका tutorial बिल्कुल सेम रहेगा, बस कुछ चीज़ें चेंज रहती है। तो मैं अब आपको समझा देता हूँ आपको सबसे पहला काम क्या करना है, ठीक है। ये मैंने अपना विजुअल स्टूडियो कोड खोला हुआ है, वहाँ पे मेरे पास एक फोल्डर है और उस फोल्डर के अंदर मैंने एक फाइल ओपन कर रखी है जिसका नाम है ऐप डॉट जे एस। सो अब आपको क्या करना है, अपना टर्मिनल खोलना है और टर्मिनल खुलते ही आपको अपने टर्मिनल के अंदर जो सबसे पहली कमांड लिखनी है, जैसे मैंने आपको बताया था पैकेज डॉट जेसन, because हमें पैकेज डॉट जेसन चाहिए अपने नोड मतलब अपने प्रोजेक्ट डायरेक्टरी के अंदर। सो उस फाइल को लाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले हम लिख सकते हैं एन पी एम इनिट फिर डैश डैश वाई। सो ये कमांड हमेशा की तरह क्या करेगी, हमारे जो प्रोजेक्ट डायरेक्टरी है उसके अंदर एक पैकेज डॉट जेसन फाइल लगा देगी, मतलब बना देगी, जिस फाइल को हम यूज़ करते हैं एक्सटर्नल डिपेंडेंसीज डाउनलोड करने के लिए। एंड एडिशनली अगर हमें कोई एक्सटर्नल डिपेंडेंसीज के साथ काम करना होता है Node.js के अंदर या फिर एन पी एम आप कह सकते हो, तो हमें यूज़ करना पड़ता है पैकेज डॉट जेसन, यानी वो फाइल इंपॉर्टेंट है और होनी चाहिए हमारे प्रोजेक्ट डायरेक्टरी के अंदर। सो इस कमांड का वेट करते हैं package dot JSON file create करने के लिए। सो, जैसा कि आप देख सकते हो कि जो पैकेज डॉट जेसन फाइल है यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है। सो आफ्टर that मैं क्या करता हूँ, अपने टर्मिनल में जो भी चीज़ें मैं क्लियर कर देता हूँ। एंड आफ्टर that हमें एक पैकेज की ज़रूरत है जो हमें Email सेंड करने में हेल्प करता है, और उसका नाम है Nodemailer, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हैं बहुत फेमस पैकेज है Email सेंड करने के लिए Node.js में। तो उसे भी इंस्टॉल कर लेते हैं। तो उसका जो कमांड है वो है N P M I dash dash save and then after that nodemailer, okay, nodemailer. तो ये कमांड क्या करेगी, Nodemailer को हमारे जो प्रोजेक्ट डायरेक्टरी है उसमें इंस्टॉल कर देगी। तो मैं एंटर दबाता हूँ और इसके डाउनलोड होने का वेट करता हूँ। सो, जैसा कि आप देख सकते हो कि जो Nodemailer है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है मेरी प्रोजेक्ट डायरेक्टरी के अंदर। सो आफ्टर that मैं क्या कर सकता हूँ, अपने टर्मिनल को वापस से क्लियर कर सकता हूँ और आप देख सकते हो package dash lock dot JSON के अंदर जाओगे। सो, वहाँ पे अगर मैं आपको यहाँ दिखाऊँ तो ये देखो पैकेज के अंदर आके आफ्टर that अगर आप डिपेंडेंसीज की फील्ड में आओगे तो वहाँ पे क्या देखोगे कि Nodemailer का जो six six point nine point zero version install हो चुका है। सो, मैं अब इस फाइल को क्लोज कर लेता हूँ। सो, अपना कोड लिखना स्टार्ट कर सकते हैं हम लोग। सबसे पहली चीज़ है कि इंपोर्ट करना Nodemailer को। तो इंपोर्ट आपको पता ही किस तरीके से करते हैं, कांस्टेंट Nodemailer is equal to require node and mailer. Okay, so मैं हमने इसे इंपोर्ट कर दिया। अब इसे इंपोर्ट करने के बाद अब हमें एक सर्विस चाहिए जिसके द्वारा हम अपना जो Email है उसको भेज सकते हैं, और वो सर्विस हमें मिलेगी, आ, मतलब वो सर्विस पहले से अवेलेबल रहती है मार्केट में। अब आपकी मर्जी, या तो आप बाय कर सकते हो या फिर आप उनको फ्री में टेस्ट कर सकते हो। सो आज जिस जो सर्विस मैं यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है Mailtrap. सो मैं लिखता हूँ क्रोम पे Mailtrap, और Mailtrap लिखते ही आपके पास जो ये सबसे पहली वेबसाइट आएगी ये वाली, जस्ट ये, इस पर क्लिक कर दो। इस वेबसाइट के खुलते हुए ये कुछ ऐसी दिखती है, ठीक है, और आप चाहे तो उसे पढ़ सकते हो। लेकिन हमें क्या करना है यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे ऑलरेडी लॉगिन हूँ, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जो आपको बस यहाँ पे देखो सिंपल लॉगिन करना है, जहाँ पे साइन अप का ऑप्शन था वहाँ पे आप अपने गूगल अकाउंट से, गिटहब से या फिर किसी भी दूसरी चीज़ से जो भी आपके पास ऑप्शन है वहाँ से साइन अप कर सकते हो। बट यहाँ पे जब आप साइन अप कर लोगे ना तो कुछ इस तरीके का आपके सामने एक इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपका अकाउंट आ जाएगा और काफ़ी सारी चीज़ें आ जाएगी अंदर, ये सब देख सकते हो आप। लेकिन अभी हमें जहाँ पे जाना है ना वो है यहाँ पे Email टेस्टिंग में जाना आप, और Email टेस्टिंग के अंदर आपको एक ना इनबॉक्सेस मिलेगा। सो मैंने यहाँ पे पहले का एक प्रोजेक्ट क्लियर मतलब बनाया हुआ है, इसको मैं क्या करता हूँ डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, और आपको एक फ्रेश न्यू प्रोजेक्ट बना के दिखाता हूँ। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ऐड इनबॉक्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दो और इसको कोई भी नाम दे दो अपने प्रोजेक्ट को। मैं इसको नाम देता हूँ Node.js, Node.js email tutorial, ठीक है। तो मैं इसे इस तरीके से नाम दे देता हूँ और यहाँ पे इसे सेव कर देता हूँ। एंड आफ्टर डैट आप क्या कर सकते हो, आप जो आपका ये क्रिएट हुआ है इनबॉक्स, आप यहाँ पे क्लिक करो इस इनबॉक्स के ऊपर। अब आप क्या करना, यहाँ पे नीचे आना, यहाँ पे आपको इंटीग्रेशन का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करना और यहाँ पे नीचे जाके Nodemailer सेलेक्ट करना Node.js में। आपने सेलेक्ट कर लिया। अब आपके सामने कुछ इस तरीके का ना कह सकते हो कोड आ जाएगा, मीन्स एक वेरिएबल आ जाएगा जिसके अंदर उन्होंने Nodemailer का यहाँ पे उन्होंने यूज़ किया है और एक ट्रांसपोर्टर क्लियर किया, क्रिएट किया है। अब बेसिकली ट्रांसपोर्ट या ट्रांसपोर्टर होता क्या है, तो हमारी Email को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए एक सर्विस का हम यूज़ करते हैं और उसी सर्विस को हम ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। और डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सर्विस जैसे Mailtrap हो गया और एक सेंड ग्रिड हो गया, ये सब एप्लीकेशन क्या करती है ना, हमें या तो टेस्ट करने के लिए दे देती हैं कि आप पहले टेस्ट कर लो और उसके बाद अगर आपको ये चीज़ अच्छी लगती है तो आप इनकी जो पेड सर्विस है उसे ले सकना ले सकते हो। बट अभी यहाँ पे हम सिर्फ टेस्ट करेंगे, तो हमें क्या करना है, जो ये वाला ट्रांसपोर्टर है ना इसको यहाँ से कॉपी कर लेना है। एंड ट्रांसपोर्ट करने के बाद, कॉपी करने के बाद आपको दोबारा अपने विजुअल स्टूडियो कोड में आना है और वहाँ पे आपको क्या करना है ना, इसको यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देना है, ठीक है। सो अब आपने यहाँ पे ट्रांसपोर्टर बना लिया। अब ट्रांसपोर्टर के अंदर है क्या चीज़ वो मैं समझा देता हूँ। सबसे पहले तो हमारा होस्ट है कि हमारा Email कहाँ से कैसे अगर ट्रैवल कर रहा है तो कोई तो मीडियम होगा उसका। सो वो ये वाला मीडियम है। आफ्टर डैट हमारे पास एक पोर्ट है। आफ्टर डैट हमारे पास जो ऑथेंटिकेशन के अंदर हमारी जो यूज़र नेम है, जो पास है, जो हमें Mailtrap ने दिया है, वो चीज़ है, ठीक है। होस्ट का मतलब होता है सिंपली जहाँ पे जहाँ जिस सर्विस से आपकी जो Email है वो एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रांसफ़र हो रहा है, एक क्लाइंट से दूसरे क्लाइंट तक जा रहा है, उसे हम बेसिकली होस्ट कह सकते हैं। जैसे हम अपना जो होस्ट की होस्टिंग करते हैं ना अपनी एप्लीकेशन को, सो इस तरीके से काम करता है ये। सो आफ्टर डैट हम क्या कर सकते हैं, अब हमें ना एक ऑब्जेक्ट बनाना होगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ कांस्टेंट, उसका मैं नाम लिखूंगा मैसेज, ठीक है। इस ऑब्जेक्ट का नाम होगा मैसेज और इस ऑब्जेक्ट के अंदर अब हमें कुछ ना चीज़ें देनी है। जैसे सबसे पहले हमें देना है फ्रॉम, ठीक है। सबसे पहले फ्रॉम यानी Email जा जहाँ कहाँ से रहा है, यानी जहाँ किसके यहाँ से रहा है। जैसे आप Email किसी को लिखते हो ना तो आप लिखते हो तो फ्रॉम, तो फ्रॉम से मैं अपना Email दे देता हूँ यहाँ पे at the rate Gmail dot com. And after that आपको अपना एक टू देना है कि आपको Email कहाँ पे सेंड करना है, किस कौन से Email पे आपको वो Email सेंड करना है। सो, यहाँ पे मैं कुछ भी नेम दे देता हूँ। मैं यहाँ पे अपना दूसरा Email दे रहा हूँ Abhishek Chamoli zero zero six and at the rate Gmail dot com. अब यहाँ पे मैंने अपना दूसरा Email दे दिया कि इस Email से Email मेरे को यहाँ भेजना है। उसके बाद आपके पास एक ऑप्शन आता है मैस सब्जेक्ट का, ठीक है। अब आपको एक सब्जेक्ट देना है इसके अंदर कि सब्जेक्ट क्या आपका, मैं लिखता हूँ हेलो वर्ल्ड। और आफ्टर डैट जो दूसरी चीज़ आती है ना आपकी, फ्रॉम हो गया, टू हो गया, सब्जेक्ट हो गया एंड ठीक है। अब आपके पास यहाँ पे फ्रॉम हो गया, टू हो गया और सब्जेक्ट हो गया कि आप कहाँ से भेजना चाह रहे हैं, किसको भेजना चाह रहे हैं, आपका सब्जेक्ट क्या है। एंड आफ्टर डैट आपको एक चीज़ देनी होती है वो है टेक्स्ट, मतलब आपकी Email का कंटेंट क्या है। सो मैं यहाँ पे सिंपली लिख रहा हूँ this is a testing email, ठीक है। अब मैंने this is a testing email लिख दिया। सो ये मेरे कुछ मैसेज के ऑप्शन हो गए और कि Email मेरा कहाँ से जा रहा है, किसको जा रहा है। आफ्टर डैट मेरा सब्जेक्ट हो गया कि हाँ कि हेलो वर्ल्ड है। आप कुछ भी सब्जेक्ट यहाँ पे दे सकते हो, जैसे आप एक सिंपल Email में होता है। आफ्टर डैट मेरे पास टेक्स्ट लिखते मैंने कि क्या टेक्स्ट मेरा मेरा है कि this is an testing email. आप यहाँ पे कोई भी टेक्स्ट दे सकते हो, आप चाहो तो यहाँ पे एच टी एम एल दे सकते हो, नो प्रॉब्लम। सो अब हम क्या कर सकते हैं ना, आफ्टर डैट जो हमारा ट्रांसपोर्टर हमने बनाया है, ये वाला ट्रांसपोर्टर, हम क्या करेंगे इस पर डॉट दबा के अब हमें एक यहाँ पे मेथड मिलता है सेंड का, कि हमें Email सेंड करना है, ठीक है। और इसके बाद bracket open close and after that इस मेथड के अंदर ना दो चीज़ें जाती है, एक्चुअली एक ही चीज़ आएगी। सबसे पहले जो हमारा ये मैसेज नहीं है वो रहता है, ये मैसेज ऑप्शन, तो मैं यहाँ पे क्या लिखता हूँ मैसेज, ठीक है।
एंड आफ्टर that एक कॉल बैक फंक्शन रहता है और वो कॉल बैक फंक्शन रहता है सबसे पहले एरर का और उसके बाद होता है इन्फो का, ठीक है। अब जब ये ट्रांसपोर्टर मेरा इस Email के ऑप्शन को लेगा और जब एक Email सेंड कर देगा, उसके बाद हमारे पास दो चीज़ें आती है, या तो एक एरर आएगा या तो एक इन्फॉर्मेशन आ जाएगी कि अगर एरर सेंड हो गया है मेरा Email तो या तो एक इन्फॉर्मेशन आ जाएगी या तो एक एरर आ जाएगा। सो इस कॉल बैक फंक्शन से हम क्या कर सकते हैं, इसको रन कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो ये कॉल बैक फंक्शन हो गया हमारा। तो अब हमें क्या करना है, हमने यहाँ से मैसेज का ऑप्शन दे दिया और उसके बाद हमें एक एरर रिटर्न होगा या तो इन्फॉर्मेशन रिटर्न होगी। सो मैं यहाँ पे अब इस कॉल बैक फंक्शन के अंदर मैं कुछ भी चीज़ लिख सकता हूँ, कुछ भी कोड लिख सकता हूँ। तो मैं अगर लिख लेता हूँ कि अगर मुझे एरर आता है तो क्या कर दो, console dot log new error कर दो ऐसे, ठीक है, न्यू एरर, या एक्चुअली मैं इस तरीके से कर सकता हूँ कि कंसोल डॉट लॉग या तो एरर कर दो कि एरर को प्रिंट कर दो, या फिर आफ्टर that मैं क्या कर सकता हूँ, अगर मेरा कोई एरर नहीं आएगा तो मैं क्या कर सकता हूँ, कंसोल डॉट लॉग मैं इंफॉर्मेशन को प्रिंट करा सकता हूँ, ठीक है। अब मैंने इसे सेव कर लिया। तो अब इस कोड को एक बार रन करके देखते हैं। तो सबसे पहले अपना टर्मिनल खोलेंगे हम और उसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा क्लियर करके इसे रन करता हूँ कोड, और ये रन हो सकता है कुछ इस तरीके से, नोड, उसके बाद ऐप, उसके बाद डॉट और उसके बाद जेएस, ठीक है। हमने नोड पे रन कर रहे हैं इस ऐप डॉट जेएस को। अब मैं इसको एंटर करता हूँ और लेट्स वेट की क्या रिस्पॉन्स आता है हमारे पास। ओके, सो आप देख सकते हो हमारे पास यहाँ पे कुछ रिस्पॉन्स आया। मैं इसे थोड़ा पूरा अच्छे से खोल लेता हूँ। सो अब देखो यहाँ पे क्या क्या रिस्पॉन्स आया, ठीक है। हम अच्छे से देख लेते हैं। सबसे पहले तो हमारा जो इनबॉक्स हमने बनाया था ना, उसके अंदर Mailtrap के अंदर, Mailtrap के अंदर आफ्टर that कुछ वर्जन और मेन, चलो ये तो पहले की चीज़ें हैं, सॉरी। ये देखो यहाँ पे इसके बाद क्या क्या है कि एक्सेप्टेड, कि आपका जो मेल है वो एक्सेप्ट हो चुका है, मतलब Abhishek Chamoli zero zero six at the rate Gmail dot com को ये मेल जा चुका है। एंड आफ्टर that reject, कि कुछ रिजेक्शन आई है, कह रहे नहीं, और ये कुछ इंटरनल इन्फॉर्मेशन है, मतलब जिस हिसाब से भी इसने Email सर्विस जैसे भी अपने आपसे जैसे भी इस तरीके से इसने मेल भेजा होगा, ठीक है। उसके बाद टाइम की मैसेज का टाइम कितना है और मैसेज का साइज़ कितना है, उसके बाद रिस्पॉन्स क्या है, और रिस्पॉन्स यहाँ पे देख सकते हो आप ओके है। और एनवेलप में आप देख सकते हो कि फ्रॉम से कि कहाँ से गया है और किसके पास गया, और ये आपके पास यहाँ पे मैसेज की आईडी आ गई है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आप वापस अपना क्रोम खोल लो और ये वाला जो पेज है ना Mailtrap का, इसे एक बार रीलोड कर लो।
और इसे लोड करते आप देखोगे यहाँ पे एक Email आ चुका है। अब मैं इस Email पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे इसका टेक्स्ट देख लो आप क्या लिखा हुआ है, this is a testing email. Okay, so इस तरीके से आप वर्क कर सकते हैं, यानी मेरा Email इस तरीके से मुझे मेरे क्लाइंट को दिखेगा। देखो अभी तो ये मेरे इसके अंदर आया Mailtrap के अंदर, बट ये Email मेरे क्लाइंट को ऐसा दिखेगा, ये इस तरीके से, ये इसका टेस्टिंग है, मतलब मैंने इसका टेस्ट कर लिया कि हाँ ये इस तरीके से मेरे क्लाइंट को दिखेगा या फिर आप कह सकते हो कि मेरे यूज़र को दिखेगा। बट अगर आपको अभी सर्विस अगर अच्छी लगती है तो आप क्या करना है, इस सर्विस का पेड वर्जन आता है, उसमें क्या है, ये Email मुझे ऐसे ना सेंड होके, टेस्टिंग में ना सेंड होके, ये मुझे सेंड होगा सीधा क्लाइंट को, मतलब जहाँ से मैं इसको भेजना चाह रहा हूँ और जिसको मैं भेजना चाह रहा हूँ उसे सेंड होगा। लेकिन यहाँ पे मैंने पेड नहीं है मेरे पास, मैं सिर्फ टेस्ट कर रहा हूँ, तो इसलिए मुझे इस तरीके से यहाँ पे ये Email दिखा रहा है, बट पेड में मुझे यहाँ ना दिखा के सीधा सेंड कर देगा टू द रिसीवर. अब देखो मैंने दोबारा क्या क्या किया, मैं एक बार समझा देता हूँ आपको। सबसे पहले हमने Nodemailer को इंस्टॉल कर लिया। आफ्टर डैट हमें जो कॉन्फ़िगरेशन मिली थी ट्रांसपोर्टर की, कहाँ से, Mailtrap से, वो हमने लिया। यहाँ पे होस्ट है कि जहाँ से हमारे जो Email और ट्रैवल कैसे किस तरीके से करेगा, एक पोर्ट है। ऑथेंटिकेशन के ऊपर हमारा यूज़र नेम और पास हमें मिल ही जाता है वहाँ से Mailtrap से। आफ्टर डैट हमने यहाँ पे एक मैसेज का ऑप्शन है कि किसको भेज रहे हैं, कहाँ से भेज रहे हैं, आफ्टर डैट का सब्जेक्ट क्या है और हमारा जो टेस्ट है वो क्या है। आफ्टर डैट हमने एक ट्रांसपोर्ट में से हमें एक मेथड मिलता है Send Emails का, उसके अंदर हमारे एक ऑब्जेक्ट जाता है, तो मैंने यहाँ पे अपना मेल ऑब्जेक्ट दे दिया। आफ्टर डैट एक कॉल फंक्शन जाता है जिसमें मैं एरर भी रिटर्न हो सकता है और इन्फॉर्मेशन भी। अगर एरर रिटर्न होगी तो एरर को प्रिंट करा देना, वरना जो इन्फॉर्मेशन है उसको प्रिंट करा देना, और हमारा Email यहाँ पे सक्सेसफुली इस तरीके से सेंड हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे तो मेरा Email यहाँ सेंड हुआ है। अब आप सोच रहे होंगे ये Email तो 006 को जाना चाहिए था, इस Email को जाना चाहिए था, बट मुझे यहाँ क्यों दिख रहा है? बिकॉज ये टेस्टिंग है, ये हमारा ये जा सकता है, बट एक इसका प्रीमियम लेने के बाद, इसकी प्रॉपर सर्विस लेने के बाद ये तभी होता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप Email सेंड करते हो Node.js के अंदर। आप चाहो तो इसमें HTML भी डाल सकते हो, और जैसे आप जैसा भी अपने Email को आप डिज़ाइन करना चाहो, तो इस तरीके से आप मेल सेंड कर सकते हो Node.js के अंदर। तो thank you very much for this tutorial.